आज का हमारा जो टॉपिक है कि हमें मार्च में अपने winterplants को कैसे बचाना है जिससे कि ये हमारे गार्डन में काफ़ी दिनों तक फ्लावरिंग करें। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि मार्च में यानी कि गर्मियों में हमें अपने winterplants की केयर कैसे करनी है। तो ये मेरे विंटर प्लांट जो बालकनी पे रखे हुए थे, तो यहाँ पे पूरा दिन की धूप आती है, तो हमें अपने, मैं अपने इन प्लांट्स को कहीं और शिफ्ट करने वाली हूँ। तो ये मैंने वहाँ से ला करके सारे अपने winterplants को यहाँ पे रख दिया है। उसका रीज़न ये है कि अब हमें अपने विंटर प्लांट जो कि फुल सनलाइट प्लांट थे, जिन्हें हम सर्दियों में पूरा दिन की धूप दे रहे थे, तो उनको गर्मियों में सिर्फ मॉर्निंग की धूप ही देनी है अगर आप इन्हें और ज़्यादा दिनों तक अपने गार्डन में देखना चाहते हैं। तो मैंने वहाँ बालकनी से हटा करके इनको अपने पीछे टेरेस पर रख दिया है। जैसा कि मैं हर वीडियो में बोलती हूँ कि मेरे टेरेस पर कम धूप आती है, तो मैंने इन्हें साइड से रखा हुआ है जिससे कि सिर्फ यहाँ मॉर्निंग की धूप आएगी। इसमें भी ये काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग कर रहे हैं। अगर आपके winterplants पूरा धूप में रखे हुए हैं तो उन्हें हटा करके ऐसी जगह शिफ्ट कर दीजिए जहाँ पर धूप सिर्फ मॉर्निंग की एक घंटे की भी मिलती है तो भी काफ़ी अच्छा है। और सेकंड काम जो आपको पिंचिंग वाला था वो आपको करते रहना है। अगर आपको सीड्स चाहिए तो वो हमें आगे भी मिल जाएंगे, और आपको अभी सीड्स कलेक्ट करना है तो कुछ प्लांट्स को छोड़ दीजिए उन्हें सीड्स बनने के लिए, और कुछ की पिंचिंग करते रहिए। तो मैंने कुछ प्लांट को छोड़ दिया है जो मेरे बहुत ज़्यादा धूप में है, जिन्हें मैं शिफ्ट नहीं कर सकती हूँ, उन पर तो सीड पॉट्स वैसे ही बन जाएंगे, और जो मैंने शिफ्ट कर दिए हैं उनको मैं पिंचिंग करती रहूँगी जिससे कि मेरे इन पर काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती रहे। तो हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना है, अपने प्लांट्स जो धूप में रखे हैं उनको ज़रूर शिफ्ट कर देना है। और आपको एक काम और करना है कि आपके प्लांट जो दूर दूर रखे हुए थे, winterplants या जो भी प्लांट, उनको हमें पास पास रख देना है। गर्मियों में बहुत अच्छा होता है कि हम अपने प्लांट्स को अगर धूप से बचाना चाहते हैं तो उन्हें पास पास रखने से हमारे प्लांट गर्मी या सर्दियों में ख़राब नहीं होते हैं। तो मैंने इन सभी को पास पास रख दिया है। उसके बाद अगर आपके पास गुलाब के प्लांट हैं जो कि फुल सनलाइट में रखे हुए हैं, उनको भी आप ऐसी जगह रखिए सिर्फ मॉर्निंग की धूप आए, पूरा दिन की धूप अब इनके लिए अच्छी नहीं है। तो और ये काम बहुत ज़रूरी है कि अपने प्लांट्स को पास-पास रख दीजिए, जैसा कि मैंने रखा हुआ है, इन्हें अपने प्लांट्स को पास-पास रखा हुआ है जिससे कि ये काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ चल रही है। और आपको एक काम और करना है कि आप चाहे थोड़ा-थोड़ा पानी दीजिए, लेकिन हमें सुबह शाम दोनों टाइम पानी देना है जिससे कि इनमें नमी बनी रहे। अगर इसमें नमी नहीं रहेगी तो हमारे प्लांट सूखने लगेंगे, इनकी पत्तियां सूखने लगेंगी। तो आप थोड़ा-थोड़ा पानी दीजिए, लेकिन दोनों टाइम अपने प्लांट्स में पानी दीजिए, क्योंकि बहुत छोटे-छोटे प्लांटर में हमारे winterplants लगे होते हैं। उसके बाद आप मेरे मॉस रोज को देख रहे हैं जो काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ चल रही है। इनको आप फुल सनलाइट में रख दीजिए और इनकी कटिंग कर दीजिए। तो हमें ये सब अपने गार्डन में थोड़ा सा जब मौसम चेंज होता है तो हमारे गार्डन में ज़्यादा काम हो जाता है, तो थोड़ा-थोड़ा करते रहिए और अपने प्लांट्स को शिफ्ट कर दीजिए। और ये हम जब हम पॉट्स में गार्डनिंग करते हैं तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है उनकी समय समय पे हमें उनकी जगह को चेंज करना होता है। ये आप मेरा देख रहे हो जेड प्लांट जो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ चल रही है। उसके बाद मैंने पिटूनिया, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपसे बोला था कि मैंने कटिंग्स लगाई थी तो वो मेरी काफ़ी अच्छी इनकी कटिंग्स चल रही हैं। जब हम पहली बार किसी भी प्लांट पे फ्लावरिंग लेते हैं तो उनका साइज़ बहुत अच्छा होता है। फिर धीरे धीरे अगर हम उन पर फिर से फ्लावर आते हैं तो उनका साइज़ छोटा हो जाता है। तो मैंने इस वजह से कुछ कटिंग्स लगा ली थी, जिससे कि मेरे गार्डन में काफ़ी दिनों तक ये winterplants रहे। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद हैं, इसलिए मैंने जिसकी मैं कटिंग लगा सकती थी वो मैंने लगा ली हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा? आई होप काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। अगर यूज़फुल रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाय बाय, मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.